Hello friends, welcome to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ सर्दियों के लिए एक बहुत ही ख़ास रेसिपी, सेहत और स्वाद से भरपूर तिल, गुड़, गोंद और मखाने के लड्डू, जो खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और बनाने में बहुत ही आसान होते हैं। मखाने में बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और तिल में बहुत ज़्यादा calcium होता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है और सर्दियों में ये लड्डू खासकर खाए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं ये लड्डू बनाने की रेसिपी और इसे हम कैसे बनाते हैं। उसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे 100 ग्राम तिल लिए हैं, ये मैंने सफ़ेद तिल लिए हैं और 200 ग्राम गुड़ लिया है, 50 ग्राम मखाना और 50 ग्राम गोंद। इस लड्डू में बिल्कुल भी फैट नहीं है, थोड़ा सा इसमें हम घी यूज़ करेंगे तो उससे हमें ज़्यादा फैट नहीं बढ़ेगा। तो सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसे गरम करेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ तिल। सबसे पहले हम तिल को रोस्ट करेंगे। तिल हमें ज़्यादा ब्राउन होने तक रोस्ट नहीं करने हैं, हल्के से ब्राउन होने तक रोस्ट करने हैं। जब तक तिल चटकने की आवाज़ नहीं आती तब तक हम इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे। जब हम तिल को रोस्ट करते हैं तो बहुत ही एक अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है। ये देखिए, ये मैंने तिल को एक अलग से प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी पैन में मैं एक चम्मच घी डालूंगी। ये आप एक से दो चम्मच घी डाल सकते हैं। इसमें हम गोंद फ्राई करेंगे थोड़ा-थोड़ा करके, एक साथ हम सारा गोंद नहीं डालेंगे। ये घी गर्म होने पे मैं इसमें गोंद डाल रही हूँ। ये मैंने पहले थोड़ा गोंद डाला है, उसके बाद फिर दोबारा से उसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, गोंद अच्छे से फ्राई हो चुका है। गोंद फ्राई हुआ या नहीं उसको चेक करने के लिए आप इसको हाथ से तोड़ के देख सकते हैं। अगर एकदम से क्रंच करके गोंद टूट जाता है तो इसका मतलब गोंद अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये देखिए, ये गोंद को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी बचे हुए घी में हम मखाने रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी और डाल सकते हैं। अब अच्छे से मखानों को रोस्ट करेंगे।
मखानों मखाने रोस्ट हुए या नहीं, इसको चेक करने के लिए भी आप मखाने को तोड़कर देख सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी इसको तोड़ के देखा, वो एकदम से क्रंच करके टूट गया, तो मतलब मखाने अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। ये देखिए, ये मैंने सारी चीज़ों को रोस्ट कर लिया है। तो अब हम सबसे पहले तिल को ग्राइंड कर लेते हैं। ये मैंने एक मिक्सिंग जार लिया है, इसमें हम तिल डालेंगे और इसको मोटा मोटा ग्राइंड करना है। हमें ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, सिर्फ हल्का सा दो से तीन सेकंड के लिए इसको ग्राइंड करना है। अब मैं ऐसे ही मखानों को रोस्ट कर लेती हूँ। मखाने भी हमें ज़्यादा बारीक रोस्ट ग्राइंड नहीं करने हैं। ये मैं गोंद को एक कटोरी की आ, मदद से क्रश कर रही हूँ। आप चाहें तो गोंद को भी आप मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन जब आप गोंद को मिक्सी में ग्राइंड करते हैं तो इसे आप ज़्यादा बारीक ग्राइंड नहीं करेंगे। इसे आपको थोड़ा सा मोटा मोटा ही रखना है, जिससे कि लड्डू खाते टाइम जो गोंद का क्रंचीपन आता है खाने में वो आना चाहिए। अब एक कढ़ाई में हम गुड़ डालेंगे और गुड़ को बिना गर्म किए ही इसमें अब हम डालेंगे आधा कप पानी। ये इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अगर हम इसमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो हमारे गुड़ की जो चाशनी है वो बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी, तो उसे हमें पकाने में फिर बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसलिए हम इसमें पानी थोड़ा ही डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा भी नहीं डालना है कि कभी चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाए। अगर चाशनी ज़्यादा गाढ़ी होगी तो फिर उसमें अच्छे से जो हमने ग्राइंड किए हैं वो इसमें मिक्स नहीं हो पाएंगे, तो इसलिए चाशनी को हम थोड़ा सा पतला बनाएंगे। ये तीन से चार मिनट के लिए गुड़ को पिघलाने के बाद हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ये देखिए चाशनी थोड़ी थोड़ी सी गाढ़ी होने लग गई है। इसे हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। गैस बंद करके इसे अब हम उतार लेते हैं। आप चाहें तो इसको एक अलग से बर्तन में भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको इसी कढ़ाई में ही रख रही हूँ। और ये अब इस गरम है तो इस गरम में ही हम ग्राइंड किया हुआ तिल, मखाना और गोंद मिक्स करेंगे। इसे हमें ठंडा नहीं करना है, चाशनी को गरम में ही मिक्स करना है, क्योंकि अगर चाशनी ठंडी हो जाएगी तो ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, तो इसलिए हम इसको गरम में ही मिक्स करेंगे तीनों चीज़ों को।
अब इसमें गोंद ऐड कर देते हैं और इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि आ, सारे आइटम जो इसमें हमने डाले हैं वो आपस में मिक्स हो जाएं। ये ध्यान रखना है कि चाशनी को ठंडी नहीं होने देना है, ये सब आपको गरम-गरम में ही मिक्स करना है। ये देखिए, ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अभी ये हमारा मिक्सचर ठंडा नहीं हुआ है तो इसको हम हल्के से गरम-गरम के ही लड्डू बनाएंगे। तो इसे हम हाथ पर थोड़ा सा घी लगाएंगे ताकि ये चिपके ना हाथों पे, और अपने मन चाहे साइज़ के लड्डू बनाएंगे, चाहे तो आप बड़े लड्डू बनाएं या छोटे बनाएं। इन लड्डुओं की एक खासियत ये है कि इससे हमें हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा एनर्जी आती है और सबसे बड़ी बात यह है कि इसे खाने से मोटापा नहीं बढ़ता है और हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है। तो ये देखिए, ये हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। ये लड्डू बड़े बच्चे सभी खा सकते हैं। तो दोस्तों, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।